नमस्कार दोस्तों स्वागत है, आप सभी का हमारे इस चैनल गरुर धर्मार्थ पर, दोस्तों यदि आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों माता लक्ष्मी करेंगी आपके उपर धन की वर् दोस्तों शायद ये बात आपको पता ना हो, आपके घर के रखे कई ऐसे मसाले होते हैं, जिनका यदि आप सही प्रकार से इस्तमाल करें, तो जीवन में चल रही है समस्याओं से आपको तुरंट के तुरंट मुक्ती मिल सकती है, और उन्ही मसालों में से एक मसाला है, जीर जीरे का यदि सही प्रकार से इस्तमाल किया जाये ना केवल जीवन के हर प्रकार की समस्याओं से आपको तुरंट के तुरंट मुक्ती मिल सकती है, बलकि आपको साक्षात माता लक्षमी का वर्दान और आशिरवाद भी मिल सकता है, शास्त्र में जीरे के कई ऐसे उपाय ब मुक्ती पा सकते हैं, जोतिश शास्त्र के अनुसार जीरा जो घर के खाने का स्वाद बढ़ाने का काम करता है, यदि उसका इस्तमाल जोतिश शास्त्र के अनुसार ठीक तरीके से सही मुहूत पर किया जाए, तो आपको साक्षात माता लक्षमी का इस प्रकार से वर्दान प्राप्थ हो सकता है जिसके पश्चात ना आपके जीवन से धन संबंधित परेशानिया खत्म हो जाएंगी बलकि आपको माता लक्ष्मी जी का वो वर्दान और वो आशिरवाद मिलेगा जिसके पश्चात आपके जीवन काल में सदैव धन की वर्षा होती रहेंगी आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे दोस्तों जीरे से जुड़े हुए उपाय करने से घर में सुख समरिध्धी तो आती ही आती है इसका उपाय का सही तरीके से किया जाएं तो आपकी आर्थिक स्थिती भी बहुत ही मजबूत रहती है कहा जाता है कि जीरे प्रकार से इस्तमाल करने से जीवन में आ रही लगातार अडचने जो होती है वो खत्म हो जाती है, आपके जीवन की समस्याएं भी खत्म हो जाती है। परिशानिया है जिससे आप बहुत ज्यादा तूट चुके हैं। आप अपने जीवन में यह देख रहे हैं कि आपके जीवन में धन आना बंध हो गया है। आपको किसी ऐसी बीमारी ने जकड लिया है जिसका आप इलाज कराकरा के ठक गए हैं परन्तु कोई लाभ नहीं मिल रहा है। केवल आज के इस वीडियो को लास्ट तक अंत तक बिना भगाय देख लीजिए आपको हम जोतिश शास्त्र और तंत्र शास्त्र के अनुसार जीरे के उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका इस्तमाल यदि आप सही। मुहूर्थ पर सही तरीके से करते हैं तो हर प्रकार की समस्याओं से आपको चुटकियों में मुक्ती मिल जाएगी। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक अंत त तंत्र शास्त्र में जीरे के इस्तमाल को सबसे उत्तम इस्तमाल बताया गया है। कहा तो यहां तक गया है कि यदि कोई व्यक्ती माता लक्ष्मी का आशिरवाद प्राप्त करना चाहता है और वो केवल जीरे का इस्तमाल और जीरे का उपाय माता लक्ष्मी जी के सामने सही पर कर ले तो उस व्यक्ति को साक्षात माता लक्षमी जी का वो वर्दान और वो आशिरवाद मिलता है, जिसके पश्चात उस व्यक्ति को कभी भी जीवन में धन की कोई कमी नहीं होती है। और माता लक्षमी के आशिरवाद से। आके हम आपके कमेंट के बता देंगे। लेकिन इसके लिए आपको वीडियो लाइक करना पड़ेगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राशी डालनी पड़ेगी। देखिए सबसे पहला उपाए। जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है कर्ज मुक्ती का महाउपाय। दोस्तों ये बात शायद आपको ना पता हो। जब एक व्यक्ती कभी भी कर्ज लेता है तो मान के चलिए उसकी रातों की नींद गायब हो जाती है। वो खाना ठीक से नहीं खा पाता है। उसकी इतनी परेशानिया आजाती है जिसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं और आप भी यदी उन व्यक्तियों में से हैं जिसने कोई कर्जा ले रखा है। तो आज आपको हम एक उपाय बताना रहे यह उपाय यदी आपने कर लिया तो आपके जीवन में चल रही है। धन संबंधित परेशानिया तो आराम से खत्म हो जाएंगी यदी आप चाहते हैं कि आपका कर्जा पूरी तरह से खत्म हो जाएं तो इस उपाय को करने के लिए आपको पांच शुक्रवार यह क्या उपाय करना होगा, अब शुक्रवार को ही दिन क्यों, तो जो शुक्रवार का दिन होता है, वो माता लक्ष्मी को समर्पित होता है। देखिए पांच सब्ताह आपको यह। बहुत ही शुब होता है, अब आपको एक लाल कपड़ा लेना है, लाल कपड़े में आपको एक मुठ्थी जीरा रखना है, एक मुठ्थी जीरा के उपर एक रुपया का सिक्का रखना है। लाल कपड़े को आपको मौली धागे से बांध करके एक पोटली बना लेनी है, माता लक्ष्मी जी के मंदिर चले जाए। माता लक्ष्मी के मंदिर के बाहर जो भी भिक्षुप बैठा हो यह पोटली उसको दान कर दीजिए, इतना उपाए पांच सप्ताह कर लीजिए, माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपका करजा पूरी तरह से खत्म हो जाएगा, कि जिस कर्स के बोज में आप लोग दबे हु वे चला रहे थे, उस कर्स के बोज से आपको आराम से मुक्ती मिल जाएगी, दूसरा हम आपको बताने जा रहे हैं, वो है घर की बरकत का महा उपाएं। इतनी बुरी चीज होती है, जो हरे पेड को भी सूखा देती है, और मान लीजिए आपके घर की बरकत नहीं हो रहे है, आपके घर की उन्नती नहीं हो रही है। मंगलवार आपको करना है, तीन मंगलवार करने के पश्चात आपके घर से सारी नकारात्मक शक्तियां खत्म हो जाएगी और आपके घर पर सकारात्मक उर्जा का वास हो जाएगा। आपको मिट्टी का दिया लेना है। इसी प्रकार दोस्तों अब मान लीजिये आपके उपर कोई दोश लगा हुआ है। मतलब मान लीजिये आपको किसी ने नजर लगा दी है। आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान हैं। आप चाहते हैं कि इन प्रकार के दोशों से इन प्रकार की बुरी नजरों से आपको मुक्ती मिल जाए। तो एक सरल से उपाय हम आपको बता दे रहे हैं। देखिए यह उपाय आपको शनिवार के सूर्यास्त के पश्चात करना है। सूर्यास्त के पश्चात कभी भी एक ही शनिवार को कर लीजिये। आपको बहुत जल्द ही लाभ देखने को मिल जाएगा। यदि का जैसे नजर आपको लगी आपको अंदर से महसूस हो रहा है आपको क्या करना है शनिवार को सूर्यास्त के पश्चात एक मुठी जीरा लीजिए एक मुठी जीरा लेने के पश्चात इसको अपने सर के उपर से बाईं और से दाईं और बहुत ध्यान से सुनियेगा द इतना उपाय कर लीजिए, आपके उपर जो भी नजर लगी होगी ये जीरा उस नजर को सुख करके अपने साथ ले जाएगा और उपर से नजर सदैव के लिए खत्म हो जाएगी, बस इस बात का ध्यान रखिएगा, यह उपाय केवल शनिवार के दिन की जाता है, दोस्तों ए एक बात का ध्यान रखिएगा, यदि किसी व्यक्ती का राहुकेतु उसका साथ नहीं देगा, वो व्यक्ती कितनी ही महंत कर ले, कितना ही परिश्रम कर ले, वो कभी भी आगे नहीं जा सकता है, और राहुकेतु जिस व्यक्ती का साथ देता है, वह व्यक्ती यदि गलत निर निर्नय से भी उसको फाइदा पहुचता है और यदि आप चाहते हैं कि आपका राहुकेतु आपका साथ दे आप जो भी निर्नय ले उस निर्नय आपको। तो आपको क्या करना है देखिए यह उपाय करने के लिए आपको तीन ब्रहस्पतिवार यह उपाय करना होगा तीन ब्रहस्पति का मतलब आप तीन ब्रहस्पतिवार तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं गुटका, पान, मसाला, शराब, मदिरा ये सब आप बिलकुल नहीं खा सक हैं, तीन ब्रहसपतिवार यह उपाय करने के पश्चात आपका राहु के तु सदैव आपका साथ देगा, जो भी आप निरनाय लेंगे उस निरनाय से आपको फायदा पहुँचेगा, बहुत ही आसान से उपाय है। आपको क्या करना है? ब्रिहस्पतिवार का जो दिन होता है वो भगवान विश्णु जी का दिन होता है. आप सुभा उठना है, नहाना है, धोना है. आपको पीले कपड़े पहनने हैं. क्योंकि भगवान विश्णु जी की पूजा में जब भी पीले कपड़े पहने जाएं त आप किसी भी पीपल के पेड के पास जाएए, आप पीपल के पेड के पास क्यों जाना है? क्योंकि के पेड में भगवान विश्नु जी का वास होता है, पीपल के पेड के पास जाएए, सबसे पहले ये जो जीरा आपने एक मुठी लिया है, ये आपको पीपल पेड के दक्ष पश्चनु जी का बीज मंत्र बोल दीजिएगा ओम नमो भगवते वासुदेवा यह नमा हम फिर से रिपीट कर दे रहे दोस्त। उस निर्ने से आपको फाइदा पहुचेगा जोतिश शास्त्र के अनुसार शुक्रवार को मा लक्षमी के मंदिर में शंक, कौडी, कमल, मखाना और बताशा आदी अर्पित करने से लाब होगा इससे धन लाब होता है यह सभी चीजे मा लक्षमी की प्रिय है और अर्पित करन धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए